जैसा कि हम सब जानते हैं कोरोना को लेकर पूरा देश अभी भी संकट में ही है और पूरे देश में इतना लंबा लॉगडाउन लगाया गया लॉगडाउन के दौरान सारी गतिविधियां बंद रही हैं मार्केट से लेके ट्रांसपोर्ट से लेके एजुकेशन तक सब गतिविधियां बंद रही हैं यहां तक कि स्कूल और कॉलेज अभी भी बंद हैं जब स्कूल बंद हुए तो उससे में परिक्षाय चल रही थी जब लॉगडाउन लगाया गया स्कूल की हमने दिल्ली सरकार क स्कूल के बारे में परिक्षाय को उनके जो इनहाउस इंहाँस अग्शामशन होते हैं मिट अग्शामशन को थे हैं और दूसरे तरीकों से अग्जाम कराय उनको प्रमोट करेंगे और वो हमने किया उसके बाद हमने केंद सरकार से कहा क्योंकि objetivo प्रेस इसी बॉर्ड है कि दस्वी और बारवी की एक्जाम भी इसी तरज पर केंसल कर दिए जाएं जो बाकिए एक्जाम बच गए थे शीर लात में ठोड़ा सा उनको आपती थी लेकिन उसके बाद फाइनली दसवी और बारवी के एक्जाम भी दिल्ली की नवी और ग्यारवी की परिक्षाओं के तरज पर क्लास के प्रियोप के तरज पर कैंसिल करके और बच्चों को इवेल्वेट किया जा रहा है अब स्कूल का मामला तो सुलज गया लेकिन उनिवस्टीज का मामला काफी पेचीदा था क्योंकि इस पूरे सेमिस्टर बच्चों की पढ़ाई नहीं हुई थोड़ी बात ऑनलाइन पढ़ाई हुई लेकिन लैब्स, लाइबरीज, प्रैक्टिकल्स, फिल्ड रिसर्च सब कुछ बंद रहा, पूरी तरह से बंद रहा, कोई भी अक्टिविटी नहीं हुई, और जब पढ़ाई नहीं हुई, तो अब समस्या यह है कि परिक्षा कैसे लें, जिस सेमिस्टर की परिक्षा होनी है, उस सेमिस्टर की पढ़ाई नहीं हुई, दिल्ली सरकार का मानना है कि ऐसे म जिस सेमिस्टर को पढ़ाई ली गया, उसकी परिक्षा कराना मुश्किल है, उसकी परिक्षा कराना मुश्किल है, इस पर काफी कुछ समय से चर्चा भी चल रही है, क्योंकि जुलाई का जो महीना होता है, वो युनिवस्टी के लिए, हायर एजुकेशन के लिए बहुत महत् हैं, कि थीज आर एक्स्टराऊणरी टाइम्स, और युनिड टू हैव एक्स्टराऊणरी डिसिजिजन्स इन इस तफ टाइम्स, इसलिए सरकार ने ने लिया है, कि दिल्ली राज्य की जितनी उनिवस्टीज हैं, उनमें सभी आगामी परिक्षाएं कैंसल कर दी जाएंगी इसमें सभी यूश्टीज के जो आगामी सेमिस्टर एक्जाम्स हैं वो भी और जो टर्मिनल एक्जाम्स हैं यानि फाइनल एक्जाम्स हैं उनको भी कैंसल कर दिया जाएगा फर्स्ट एर सेकंड एर थर्ड एर या फाइनल एर का कोई भी आगामी परिक्षा दिल्ली राजी की नुश्टीज में नहीं ली जाएगी सभी इनुश्टीज को कहा गया है कि बिना रिटिन एक्जाम्स कराए पुरानी परिक्षाओं के आधार पर या पुराने सेमिस्टर के आधार पर या और असेस्मेंट्स जो अभी तक किये गए हों उनके आधार पर या कोई और प्रोग्रसिव तरीका समझ के निकाल के बच्चों को प्रमोट करें जो सेमिस्टर एक्जाम देने वाले बच्चे थे उनको अगले सेमिस्टर में प्रमोट करें उसके हिसाब से इवेलुएट करके और जो फाइनल सेमिस्टर के बच्चे थे या फाइनल एयर के बच्चे थे उनको भी इसी तरह से इवेलुएशन करके बाकी सेमिस्टर्स के आधार पर या उनके और ऐसेस्मेंट्स के आधार पर इवेलियट करें और फिर उनको डिग्री आवर्ड करें इस समय परिक्षाय कराई नहीं जा सकती है क्योंकि कोरोना का डर है और बच्चों को डिग्री देना इसलिए जरूरी है कि जिन बच्चों ने तीन या चार साल तक की मेहनत करके पढ़ाई की है और अब वो डिग्री लेकर नौकरी करना चाहते हैं बहुत सारे लोगों की नौकरियां लग भी गई होंगी उनके इंटर्व्यूज हो गए होंगे वो अपने परिवार की और देश की कॉनों में योगदान करने के लिए उनका नौकरी करना जरूरी है या उनको आगे की पढ़ाई के लिए कहीं अपलाई करना जरूरी है तो वैसे में उनको डिग्री देना बहुत जरूरी है इसलिए उनुश्टीज को कहा गया है कि फाइनियल एर के एक्जामनिशन जिन बच्चों को आगामी परिक्षान देनी थी उनको कैंसल करके इवैलिएशन के कुछ पैरामीटर्स बनाएं उसका कोई फार्मूला बनाएं और उनका इवैलिएशन करके उसके आधार पर उनको डिग्री अवार्ड करें क्योंकि परिक्षा बच्चों को दिलाना कोरोना की वज़े से उनके साथ अन्याय होगा और परिक्षा ना होने की वज़े से फॉर्मल परिक्षा ना होने की वज़े से डिग्री रोक के रखना भी बच्चों के साथ मन्याय होगा मुझे उम्मीद है कि सरकार के इस फैसले से दिली के उन लाखों बच्चों को बहुत रहात मिलेगी जो पूरे सैमिस्टर पढ़ नहीं पाए और अब परिक्षाओं पे भी अनिश्यत्ता की वज़े से उनके आगे के केरियर पर संकट के बादल मंड़ा रहे थे लेकिन ये सारा अरिंजमेंट्स जो दिली सरकार ने आज निढ़े लिया है ये दिली की स्टेट उनिवस्टीज के लिए है दिली में दिली विश्विद्याले जेन यू और कई सेंट्रल विश्विद्याले हैं इसके लिए केंद सरकार को निढ़े लेना है इसलिए मानने मु निर्ने दिल्ली सरकार ने अपने विश्विद्यालों के लिया है, के लिया है, राज्य के विद्यालों के लिया है, वही निर्ने केंद्री सरकार भी सिर्फ दिल्ली नहीं देश भर केंद्री विश्विद्यालों के लिए ले, कॉलेजों के लिए ले, ताकि उसमें पढ़ र में कुछ राहत मिले और वो अपने आगे के बारे में सोच सके मुझे उम्मीद है कि मुख्यमंतरी जी की रिक्वेस्ट वर प्रधान मंतरी जल्दी ही इस पे दिर्देश देंगे दिल्ली सरकार के लिए हमने उनिविश्टीज को दिल्ली के जो इनिविश्टीज हैं दिल्ली करके हम चाहते हैं कि उनको बच्चों को फाइनल एर के बच्चों को डिगरी देती जाएं